गाइस, अगर आपने मिंत्रा से किसी प्रोडक्ट का ऑर्डर किया है और आप उस प्रोडक्ट को मिंत्रा पर रिटर्न करना चाहते हैं लेकिन आप रिटर्न नहीं कर पा रहे हैं, तो गाइस मैं आपको बता दूं कि मिंत्रा ने ऑर्डर रिटर्न करने का प्रोसेस चेंज कर दिया है। जो पुराना प्रोसेस था गाइस, अब आप उस प्रोसेस से अपने ऑर्डर को रिटर्न नहीं कर सकते हैं। तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि नया प्रोसेस क्या है, आपको अपना ऑर्डर कैसे रिटर्न करना है। कई लोग अक्सर कमेंट करके मुझसे यही पूछ रहे थे कि हम अपने ऑर्डर को रिटर्न नहीं कर पा रहे हैं मिंत्रा पे, तो क्या करें। तो आज के इस वीडियो में गाइस आपको पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन मिलने वाला है कि कैसे आपको अपने ऑर्डर को रिटर्न करना है, उसका रिफंड ले लेना है। लेकिन गाइस मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि आपको पूरा कंप्लीट रिफंड नहीं मिलेगा, क्योंकि मिंत्रा ने आजकल कुछ अमाउंट डिडक्ट करना शुरू कर दिया है रिफंड में से। तो वो कौन सा अमाउंट है जो आपके रिफंड में से मिंत्रा डिडक्ट कर लेता है, यानी कि मिंत्रा कुछ अमाउंट काट लेता है, आपके फुल रिफंड नहीं देता है आपको। तो सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलने वाली हैं। तो चलिए guys without wasting time video को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले गाइस आपने मिंत्रा की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, जैसे कि मैंने अभी ओपन कर रखा है। तो गाइस अभी आप देखेंगे ये इसका होम पेज है। तो आपने अपने प्रोफाइल वाले बटन पर क्लिक करके आ जाना है ऑर्डर्स वाले पेज पे। ये आपको ऑर्डर्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपने जो भी ऑर्डर किए होंगे मिंत्रा से वो आपको शो हो जाएंगे। तो सबसे पहले गाइस मैं आपको देखिए रिफंड का प्रोसेस समझा देता हूँ। ऑर्डर रिटर्न करने के बाद आपको रिफंड उसका कितना मिलेगा सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ। ये भी आप देखेंगे गाइस मैंने जैकेट ऑर्डर किया था मिंत्रा से और फिर मैंने उसको रिटर्न कर दिया, तो उसका मुझे रिफंड कितना मिला मैं आपको वो दिखा देता हूँ। मैंने प्रोडक्ट पर क्लिक किया और यहाँ पे गाइस आप देखेंगे रिफंड क्रेडिटेड डेट आ रहा है यहाँ पे और अमाउंट यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं कि one thousand four hundred fifty one rupees मुझे रिफंड मिला है, यानी कि मिंत्रा ने मुझे इतना रिफंड दिया है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि जब मैंने इसका आइटम का ऑर्डर किया था तो मैंने पेमेंट कितने की करी थी। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आऊँगा और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए आप देखेंगे टोटल ऑर्डर प्राइस जो था वो था one thousand four hundred seventy one rupees और मुझे जो रिफंड मिला है गाइस वो आप देखेंगे यहाँ पे कि रिफंड मुझे कम मिला है one thousand four hundred fifty one rupees. तो ट्वेंटी रुपीज़ जो है मिंत्रा ने यहाँ पे इसमें से डिडक्ट कर लिए हैं, ट्वेंटी रुपीज़ यहाँ पे मिंत्रा ने काट लिए हैं, मुझे कम रिफंड दिया है। क्यों दिया गाइस आप ये देख सकते हैं कि व्यू ब्रेकअप पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो डिस्काउंटेड प्राइस था आइटम का वो था चौदह सौ इक्यावन रुपये, प्लेटफॉर्म फी लग रही थी ट्वेंटी रुपीज़। तो टोटल जो मैंने पे किया था one thousand four hundred seventy one rupees pay किया था। लेकिन जो मुझे रिफंड मिला जब मैंने इस आइटम को रिटर्न किया तो रिफंड जो मिला मुझे तो प्लेटफॉर्म फी काट ली गई, यानी कि उसका रिफंड नहीं मिला है मुझे प्लेटफॉर्म फी का। तो गाइस ऑर्डर को रिटर्न करने के लिए जो भी आइटम को आप रिटर्न करना चाहते हैं आपने उसको यहाँ पे उस पर आ जाना है। जैसे कि अभी आप देखेंगे मैंने एक शूज़ ऑर्डर किया था तो ये मुझे डिलीवर हो गया है। अब मैं यहाँ पे इसकी प्रोडक्ट क्वालिटी जो है वो अच्छी नहीं है तो इस वजह से मैं इसको रिटर्न करके आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको रिटर्न का एक बटन ऑप्शन शो हो जाएगा, तो आपने रिटर्न वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गाइस आपको एक रीजन सेलेक्ट करना होगा, किस रीजन की वजह से आप अपने आइटम को रिटर्न कर रहे हैं। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कि क्वालिटी इशू है, इस वजह से मैं अपने आइटम को रिटर्न कर रहा हूँ। तो क्वालिटी इशू को मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लूंगा रिटर्न रीजन में। उसके बाद ये बोलेगा दोबारा से सिलेक्ट इशू डिटेल्स, तो मैं फिर से यहाँ पे रिसीव्ड पुअर क्वालिटी का मुझे प्रोडक्ट मिला है, मैंने यहाँ पे लिख दिया है। और नीचे गाइस एडिशनल कमेंट्स में बोल रहा है अगर आप कुछ और भी डिस्क्राइब करना चाहते हो अपने रीजन को तो आप यहाँ पे एडिशनल कमेंट्स में क्लिक करके उसको टाइप कर सकते हैं। नीचे आपको एक चेक बॉक्स दिखाई देगा, आपने इसको मार्क कर देना है। यहाँ पे चेक बॉक्स का मतलब होता है गाइस कि आपका पास जो प्रोडक्ट है आपने उसको यूज़ नहीं किया है, एज it is जैसा नया ब्रांड न्यू आपका प्रोडक्ट मिला था आपने उसकी पैकिंग वगैरह सब कुछ संभाल के रख रखा है, तो आपने इसकी यहाँ पे चेक बॉक्स को उसको मार्क कर देना है। उसके बाद नीचे गाइस आपको रिफंड डिटेल्स में दिखा देगा ये कितना रिफंड आपको मिलेगा। तो यहाँ पे one thousand three hundred seventy nine rupees refund details दिखा रहा है, इतना ही मैंने पे किया था इस आइटम का, इसमें मुझे कुछ भी अभी तक नहीं डिडक्ट होगा मेरा रिफंड में से। तो पिकअप डिटेल्स पे गाइस आपने क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद गाइस आपने रिफंड वाले बटन पे क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर रिफंड वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब गाइस आपको यहाँ पे ध्यान से देखना है, यही मेन चीज़ है गाइस जो कि कुछ चीज़ें यहाँ पे प्रोसेस चेंज हो चुका है। तो सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे देखेंगे रिफंड, आप रिफंड अपना किस में लेना चाहते हैं। अगर गाइस यहाँ पे आप मिंत्रा क्रेडिट सिलेक्ट कर लेंगे तो जो रिफंड है आपका वो मिंत्रा के वॉलेट में चले जाएगा और वो इंस्टेंटली आपको रिफंड मिल जाएगा। लेकिन अगर आप बैक टू सोर्स पे क्लिक करेंगे तो आपने अगर बैंक से यू पी आई के थ्रू पेमेंट किया हुआ है, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या किसी वॉलेट के थ्रू, तो जिस मोड से आपने पेमेंट किया था उसी मोड में आपको रिफंड मिलेगा। तो गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप उसी बैक टू सोर्स में पेमेंट लें जिससे आपने पे किया था। अगर आपने बैंक से पे किया होगा तो आपके बैंक में पैसा आ जाएगा। अगर आप मिंत्रा क्रेडिट सेलेक्ट कर लेंगे तो मिंत्रा के वॉलेट में पैसा आता है। कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इस चीज़ में, तो ये चीज़ मेन जरूरी पॉइंट होता है गाइस कि आप बैक टू सोर्स में ही रिफंड लें अपना। तो यहाँ पे गाइस आपने बैक टू सोर्स को सिलेक्ट कर लेना, उसके बाद आपने कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे, एक बार आपको ये फिर से बोलेगा गेट रिफंड के लिए, तो आपने यहाँ पे गेट रिफंड वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे आपकी रिटर्न की रिक्वेस्ट सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। तो गाइस अभी आप देख सकते हैं कि मेरा जो प्रोडक्ट है उसकी रिटर्न की रिक्वेस्ट सक्सेसफुली सबमिट हो गई है, रेफरेंस नंबर मिल गया है। और यहाँ पे गाइस जो पिकअप होता है प्रोडक्ट का विद इन सेवन डेज लग जाते हैं, लेकिन यूजुअली क्या होता है नेक्स्ट डे ही पिकअप हो जाता है, लेकिन सात दिन का यहाँ पे समय दिखाता है आपको। तो किसी दिन अगर आपका पिकअप नहीं हो तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एक दो दिन का वेट कर लीजिए, पिकअप ऑटोमेटिकली हो जाता है। और रिफंड कितना मिलेगा आपको यहाँ पे इंस्टेंटली सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली दिखा देगा। तो इस तरीके से आप अपने ऑर्डर को रिटर्न कर सकते हैं और उसका रिफंड आप अपने बैक टू सोर्स में, यानी कि जिस मोड से आपने रिफंड पेमेंट करी थी ऑर्डर की, उसी में रिफंड आप वापस ले सकते हैं। तो आशा करता हूँ गाइस कि आपको मेरे वीडियो से काफ़ी हेल्प मिली होगी, आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस समझ आ गया होगा। अगर आपको इसमें अभी भी कोई कंफ्यूजन है या कोई डाउट है, आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा।
गाइस अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।